नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। कल पद्मश्री अवार्ड्स दिए गए। इसी बीच 125 सालों के योग गुरु काफी चर्चा का विषय रहे। ये योग गुरु अपना पद्मश्री कलेक्ट करने खुद आए, अपने पैरों पर चलकर आए, फुल स्पीड में चल रहे थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने नतमस्तक हुए, फिर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के सामने नतमस्तक हुए, खुद जाकर अपना अवार्ड कलेक्ट किया और बड़े ही चुस्ती फुर्ती से ये चले। 125 साल के इस बुजुर्ग की चर्चा अब सब तरफ है कि आखिर ये 125 साल की उम्र में इतने फिट और इतने एक्टिव कैसे हैं। 125 साल के योग गुरु स्वामी शिवानंद को देखकर हर कोई हैरान है। सोशल मीडिया पर स्वामी शिवानंद की ये वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है, जिसमें वो चुस्ती फुर्ती से नजर आ रहे हैं। उन्हें देखकर लगता ही नहीं कि उनकी उम्र 125 साल है, लेकिन उनके पासपोर्ट के अकॉर्डिंग उनका जन्म 1896 में हुआ था। शिवानंद के माता पिता और बहन की मृत्यु बचपन में ही हो गई। छह साल की उम्र से वो योग कर रहे हैं। वे बंगाल से काशी पहुंचे और वहां से उन्होंने सेवा करनी शुरू कर दी। सालों से वो Yoga करते आए हैं। अपने गुरु के कहने पर उन्होंने all over world yoga practices शुरू की। उन्होंने शुरुआत लंदन से की और इसके बाद कई सारे देशों में वो Yoga करवा चुके हैं। चौंतीस सालों में पूरी दुनिया उन्होंने घूम ली। इसके अलावा सालों से वो उबला हुआ खाना खाते हैं और बहुत ही सादा जीवन जीते हैं। शिवानंद योग गुरु को देखकर हर कोई हैरान हो गया है कि ये दौर जहां पर एज लोगों की कम हो रही है, 50-55 साल की उम्र में हार्ट अटैक्स आ रहे हैं, उसी एरा में हमारे बीच ऐसे शख्स भी हैं जिनकी उम्र 125 साल है और 125 सालों में भी वो एकदम फिट है। ये देखकर हर कोई हैरान है, ये किसी जादू से कम नहीं है। शिवानंद महाराज के लिए कहा जाता है कि छः साल की उम्र में उनके माता पिता, उनकी बहन की डेथ हो गई थी और तब मोहमाया से उनका मन उठ चुका था। इनफैक्ट उन्होंने अपने माता पिता और बहन के शवों को मुखाग्नि देने से भी मना कर दिया था और फिर अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ Yoga और मेडिटेशन में लगाया। उन्हें Yoga और मेडिटेशन में मास्टरी हासिल है।